गाइज आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोगों को वर्डप्रेस 6.3.1 को कैसे आपको अपडेट करना है। गाइज काफ़ी सारे लोगों के मन में एक डाउट होता है कि अगर हम वर्डप्रेस वेबसाइट को यहाँ पे अपडेट करते हैं तो गाइज हमारी वेबसाइट में जो डेटा है, जो हमारे पेजेस है, जो भी हमने वेबसाइट को डिज़ाइन किया हुआ है, वो डेटा गाइज यहाँ पे क्रैक यानी कि मिस ना हो जाए। तो यहाँ पे गाइज अगर आप वर्डप्रेस वेबसाइट को अपडेट करते हैं तो अपडेट होते टाइम गाइज आपको अपने वेबसाइट को मोबाइल में या किसी टैब में भी ओपन नहीं करना है, उससे गाइज आपकी वेबसाइट का जो डेटा है वो गाइज यहाँ पे लॉस हो सकता है। तो आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि वर्जन 6.3.1 ये गाइज वर्डप्रेस वेबसाइट का यहाँ पे नया वर्जन है। एंड गाइज यहाँ पे 29 अगस्त को गाइज यहाँ पे रिलीज हुआ था, बट गाइज आज यहाँ पे 14 सितंबर है। तो आपने अगर अभी तक अपडेट नहीं किया हुआ है तो गाइज आप इजीली यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। तो फर्स्ट आपको क्या करना है कि अपने वर्डप्रेस वेबसाइट को गाइज आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। एंड लॉगिन करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको शो करेगा WordPress 6.3.1 is available, please update now. तो गाइज आपको यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक कर देना है। एंड गाइज जैसे आप यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद गाइज आपको थोड़ा सा यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना होगा। एंड यहाँ पे गाइज आपको फिर से यहाँ पे आएगा कि अपडेट टू वर्जन 6.3.1। एंड यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आपको और भी अपडेट करना होगा वो भी सारी चीज़ें गाइज आपको यहाँ पे शो करेगा। बट गाइज अभी यहाँ पे आपको प्लगइन को अपडेट नहीं करना है, ठीक है। अभी हमें यहाँ पे करना है वर्डप्रेस को अपडेट। एंड यहाँ पे गाइज कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें गाइज यहाँ पे लिखी हुई कि आपकी वेबसाइट में यहाँ पे जो डेटा है, जो फाइल्स है, इनको गाइज आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे बैकअप लेना है। बट गाइज यहाँ पे अगर आप हो सके तो आप बैकअप ले सकते हैं, बट गाइज यहाँ पे कोई भी डेटा हमारा लॉस नहीं होता है, ठीक है, जो फाइल्स होते हैं। एंड गाइज आपको यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है, अपडेट टू वर्जन 6.3.1 करके इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पे हमारा जो वर्डप्रेस वेबसाइट है वो गाइज यहाँ पे डाउनलोडिंग होना शुरू हो जाएगा, यानी कि गाइज अपडेट होना शुरू हो जाएगा। तो थोड़ा सा गाइज आपको यहाँ पे वेट करना होगा क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है। एंड गाइज जैसे आपको शो करा कि गाइज यहाँ पे अपडेट वर्डप्रेस एंड यहाँ पे धीरे धीरे गाइज जितने भी फाइल्स हैं वो सारे यहाँ पे अपडेट होने लग गया है। एंड यहाँ पे गाइज आपको डाउनलोड अपडेट फ्रॉम यहाँ पे आपको शो कर रहा है। तो ये थोड़ा देर आपको यहाँ पे वेट करना एंड उसके बाद गाइज हमारे यहाँ पे वर्डप्रेस वेबसाइट 6.3.1 में यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। आपको दिखा दे रहा है गाइस डाउनलोड हो चुका है एंड यहाँ पे आ भी चुका कि वर्डप्रेस 6.3.1 करके। एंड हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मेंटेनेंस रिलीज ये सब चीज़ें गाइस आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना। एंड क्या क्या चीज़ें आपको यहाँ पे नया मिलेगा वो सारी चीज़ें गाइस आपको यहाँ पे शो करेगा। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे एंड स्क्रॉल करने के बाद गाइस यहाँ पे हमारा वर्डप्रेस वेबसाइट गाइस अपडेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे फिर से डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे एंड देखेंगे कि यहाँ पे वर्डप्रेस अपडेट के लिए शो कर रहा है नहीं कर रहा है। तो जैसा आपको दिखा जाएगा गाइस पहले यहाँ पे अपडेट के लिए आया था बट अभी यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, यानी कि गाइस हमारा वर्डप्रेस वेबसाइट यहाँ पे अपडेट हो चुका है। तो अपडेट अगर आपको वर्डप्रेस करना है तो गाइस आपको यहाँ पे कोई भी आपके फाइल्स या डेटा यहाँ पे कोई भी लॉस नहीं होगा। बट अपडेट करते टाइम गाइस आपको अपने वेबसाइट को न्यू टैब में या रिफ्रेश नहीं करना है, यानी कि आपको वेबसाइट में गाइस कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। अगर कभी भी गाइस आप कोई प्लगइन या वर्डप्रेस वेबसाइट कोई भी चीज़ अपडेट करते हो वेबसाइट में तो आपको नया टैब में गाइस वेबसाइट को ओपन या रिफ्रेश आपको नहीं करना है। एंड उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे कोई भी डेटा लॉस नहीं होता है। तो I hope कि गाइस आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि हम जब अपने वर्डप्रेस वेबसाइट को अपडेट करते हैं तो हमें क्या क्या चीज़ें नहीं करना है जिससे गाइस हमारे फाइल से डेटा लॉस ये सब चीज़ें ना हो। तो अपडेट करते टाइम गाइस आपको ये सब चीज़ों को यहाँ पे ध्यान देना होगा। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को भी गाइस आप लोगों को सब्सक्राइब कर देना है। एंड गाइस फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस आप लोगों को अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।